हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम राघवेंद्र सिंह है और मैं आपको पढ़ाने वाला हूं चैप्टर जिसका नाम है Work And Energy, जो कि क्लास नाइन्थ का एक चैप्टर है, ठीक है। और इस चैप्टर में तीन टॉपिक हैं जो हमको पढ़ने हैं मुख्य रूप से। पहला टॉपिक आप जैसा देख पा रहे हो वो है वर्क। वर्क के बारे में जानना, ठीक है। वर्क क्या होता है, वर्क की फॉर्मूला क्या होता है, वो हम पहले टॉपिक में पढ़ेंगे। नेक्स्ट टॉपिक में हम फॉर्म ऑफ एनर्जी को डिस्कशन करेंगे और कौन से form of energy, kinetic energy. Kinetic energy क्या होती है, काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है और इसके कुछ एग्जाम्पल, है ना। और जो थर्ड टॉपिक है वो है पोटेंशियल एनर्जी के बारे में, है ना। तो ये तीन टॉपिक में आपका ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। तो अभी हम प-, क्या पढ़ने जा रहे हैं, इस चैप्टर का पहला टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं जिसमें हम थोड़ा इंट्रोडक्शन देखेंगे और फिर वर्क के बारे में पढ़ेंगे, है ना। और कुछ डेली लाइफ से जुड़े एग्जाम्पल को भी हम इसमें पढ़ेंगे, है ना। तो शुरू करें, चलिए आगे चलते हैं बच्चों। बच्चों अगर आपको कहा जाए कि वर्क और एनर्जी को समझना है तो हमारे ऐसे बहुत सारे नेचुरल फिनोमिना हैं जिससे हम वर्क और एनर्जी को समझ सकते हैं। जी हाँ, सन की रेज जो लाइट जो पड़ती है अर्थ पे, वो भी तो एक टाइप का क्या है, एनर्जी है, है ना। आपने सोलर एनर्जी सुना होगा तो स-, विंड एनर्जी भी सुना होगा। बहती हवाएं क्या करती है, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करती हैं विंड मिल के मदद से, है ना। तो ये भी तो एक फॉर्म ऑफ एनर्जी है। तो इसका मतलब हम नेचुरल फिनोमिना को समझ सकते हैं अगर हमको वर्क और एनर्जी के बारे में पता हो, है ना। और वर्क और एनर्जी का हमारे जीवन में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है। कैसे, तो जरा आप यहां देखिए, ठीक है। अगर हम साइकिलिंग कर रहे हैं तो आपके पास एनर्जी है तभी तो आप साइकिलिंग कर पा रहे हो, है ना। आप स्विमिंग कर रहे हो तो आपके पास एनर्जी है तभी तो आप स्विमिंग कर पा रहे हो। आपके पास एनर्जी है तभी आप रनिंग कर पा रहे हो, है ना। तो स्विमिंग, साइकिलिंग, रनिंग क्या बिना एनर्जी के संभव है? कतई संभव नहीं है, है ना। यानी कि एनर्जी का हमारे डेली लाइफ में रोल है। जी हाँ, बिना एनर्जी के हम अपने रोजमर्रा की जो, अ, कार्य है, वर्क है, क्या उसको कर सकते हैं? नहीं कर सकते। और जहां एनर्जी है वहां हम वर्क कर सकते हैं, यानी एनर्जी होगी तो ही तो हम वर्क करेंगे, है ना। तो दिन भर तो हम वर्क ही तो कर रहे हैं, सुबह उठते हैं, पढ़ते हैं, है ना, या अगर ऑफिस जा रहे हैं तो ऑफिस जाते हैं, ऑफिस में काम करते हैं, तो ये वर्क ही तो हुआ। और वर्क तब कर पा रहे हैं जब हमारे पास एनर्जी है। तो यानी हमारे जो डेली, अ, वर्क है, हमारा डेली जो रूटीन है, पढ़ना, खेलना, दौड़ना, स्विमिंग करना, साइकिलिंग करना, डांस करना, ये सभी के लिए क्या चाहिए? एनर्जी चाहिए। तो कहने का मतलब यह है कि एनर्जी और वर्क को हम अपने डेली लाइफ के एग्जाम्पल से समझ सकते हैं। डेली लाइफ में हमारी बहुत सारी ऐसी एक्टिविटीज हैं जिसको हम वर्क और एनर्जी से मैच करके समझ सकते हैं। ठीक है, जैसा कि आपने अभी देखा कि एनर्जी होगा तो हम ये सारे वर्क कर सकते हैं, एनर्जी नहीं होगी तो ये सारे वर्क को हम परफॉर्म नहीं कर पाएंगे, है ना। तो आपको वर्क और एनर्जी को समझने में डेली एग्जाम्पल जो हमारे लाइफ के हैं वो मदद कर सकते हैं। जी हाँ, ठीक है। अब चलो आगे चलते हैं, है ना। आपने एनिमल्स को देखा होगा दौड़ते हुए, जंप करते हुए, लड़ते हुए। आखिर इनके पास लड़ने के लिए, जंप करने के लिए, दौड़ने के लिए एनर्जी कहाँ से आ रही है? तो कहीं ना कहीं एनर्जी का रोल है, तभी तो ये एनिमल्स भी अपनी एक्टिविटीज परफॉर्म कर पा रहे हैं। अब वो एक्टिविटीज चाहे जंप करना हो, एनिमी आ गया, दुश्मन आ गया, ठीक है, अब गिलहरी अब जंप करके दूसरे पेड़ पे जा रही है, तो बिना एनर्जी के संभव है नहीं। यहाँ दो शेर अपने राज्य के लिए लड़ाई कर रहे हैं, तो लड़ाई के लिए क्या चाहिए? एनर्जी चाहिए, है ना। बिना एनर्जी के क्या ये लड़ सकते हैं? नहीं। तो इसका मतलब वर्क और एनर्जी का हम इंसान और एनिमल्स के जीवन में बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। ये सारी एक्टिविटीज बिना एनर्जी, बिना वर्क के परफॉर्म नहीं हो सकती। वही लिखा है यहाँ, है ना। क्या लिखा है देखो ध्यान से, animals to get engage in activities, for example they have to fight. जी हाँ, लड़ते हैं, भागते हैं। कहाँ, किससे भागते हैं? एनिमी से। नहीं तो एनिमी खा जाएगा ना। चूहा सांप को देखेगा तो भागेगा ही ना। तो भागने के लिए क्या चाहिए? एनर्जी चाहिए, है ना। खाने के तलाश के लिए, टू फाइंड फूड या a find a safe place to live, तो भोजन की तलाश में, रहने के लिए घर, एनिमी से बचने के लिए, लड़ाई करने के लिए इन सभी जानवरों को क्या चाहिए? एनर्जी, है ना। तो इसका मतलब वर्क और एनर्जी का हमारे ह्यूमंस में भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल है और एनिमल के लाइफ में भी इंपॉर्टेंट रोल है, है कि नहीं? फिर जरा आप यहां देखिए, आज से नहीं काफी पुराने समय से हम इंसान एनिमल्स का यूज कर रहे हैं, उनसे काम ले रहे हैं। जैसे आपने देखा होगा अक्सर गधों को इस्तेमाल किया जाता है ये जो वजन है उसको ढोने के लिए, है कि नहीं? बिल्कुल। आपने देखा होगा खेती जब की जाती है तो हल चलाया जाता है जोतने के लिए खेत, है ना। आज तो ट्रैक्टर हो गए हैं, लेकिन पुराने समय में जब ट्रैक्टर नहीं थे तो खेत की जुताई हल की मदद से की जाती थी और हल को किसमें लगाया जाता था? बैल के पीछे लगाया जाता है, यानी बैल का इस्तेमाल किया जा रहा है, है ना। तो बैल हो गए, गधे हो गए, ऐसे बहुत सारे जानवर हैं जिनका हम इस्तेमाल कर रहे हैं उनसे काम लेने के लिए, है ना। तो वही लिखा है यहाँ कि we engage some animals To lift weight, to carry loads, to pull carts और प्लफ फील्ड, यानी खेत जोतने के लिए, है ना, कार्ट, बुलक कार्ट यानी कि जैसे बैलगाड़ी को खींचने के लिए, लोड कैरी करने के लिए और वेट को लिफ्ट करने के लिए। और ये आज से नहीं, पुराने समय से चला आ रहा है, है ना। जब से इंसानों की जानवरों के साथ दोस्ती हुई, इंसानों ने जानवरों को पालना शुरू किया, तो इंसानों को ये पता चल गया कि जानवर हमको मदद कर सकते हैं किसी ना किसी रूप में। तो हम इंसान जानवरों से क्या लेने लगे? वर्क लेने लगे, है ना। और इसी वर्क को तो हमको पढ़ना है कि वर्क क्या होता है। ठीक है, समझ में आया? चलिए आगे चलते हैं। और वर्क ले रहे हैं, और ये वर्क तभी कर पा रहे हैं जानवर जब इनके पास क्या है? एनर्जी। तो वर्क और एनर्जी के हमारे अगल बगल बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, जैसा कि आप ये देख पा रहे हो, है ना। बिना वर्क एनर्जी के ना ये शेर आपस में लड़ सकते हैं, ना ये गिलहरी जंप कर सकती है, ना ये गधे जो सामान है, जो वेट है, वो ढो सकते हैं, है कि नहीं। इन सभी के लिए वर्क और एनर्जी दोनों जरूरी है, है ना। एनर्जी होगी तो वर्क कर पाएंगे, जैसा हम हैं, हमारे पास भी एनर्जी होगी तभी तो कोई वर्क कर पाएंगे, चाहे वो वर्क रनिंग का हो, चाहे वो पढ़ना हो, चाहे खेलना हो, सभी के लिए वर्क के लिए हमारे पास एनर्जी चाहिए। तो एनर्जी और वर्क का हमारे जीवन से बहुत गहरा नाता है, और इसी वर्क एनर्जी को हमको समझना है, है ना। तो इस टॉपिक में तो हम सबसे पहले वर्क के बारे में पढ़ेंगे, है ना। चलिए अब जरा इन मशीनों को देखो, है ना। घरों में कपड़ा साफ करने के लिए वॉशिंग मशीन का इस्तेमाल करते हैं, है ना। फिर मोटर का इस्तेमाल करते हैं टंकी में पानी भरने के लिए। फिर एक स्थान से दूसरे स्थान तक, यानी एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे जाने के लिए हम क्या फोर व्हीलर गाड़ियों का इस्तेमाल करते हैं, है कि नहीं। तो ये सभी क्या कर रहे हैं? कोई ना कोई वर्क कर रहे हैं ना। बिना वर्क के क्या कपड़ा धुलेगा वॉशिंग मशीन? नहीं। क्या बिना वर्क के क्या मोटर वर्क ना करे तो क्या पानी टंकी में पहुंचेगा? जी नहीं। क्या गाड़ियां वर्क ना करें तो क्या हम एक प्लेस से दूसरे प्लेस जा पाएंगे? कतई नहीं, है ना। तो इसका मतलब ये मशीनें भी क्या कर पा रही हैं? ये वर्क करती हैं। और वर्क क्यों कर पाती हैं? क्योंकि इनके पास कहीं ना कहीं से क्या मिलती है इनको? एनर्जी। और इनको एनर्जी सप्लाई होती है तो इनके पास वर्क करने की, काम करने की कैपेसिटी आ जाती है। तो एनर्जी होगा तो ये सारी मशीनें भी वर्क कर पाएंगी, है ना। अब जरा सोचिए कि इनको एनर्जी कहाँ से मिलती है। अब आपको पता चल जाएगा कि वॉशिंग मशीन वर्क कब कर पाती है, जब इसको एनर्जी मिले। कौन सी एनर्जी मिलती है? अरे इलेक्ट्रिकल एनर्जी। वॉशिंग मशीन का प्लग हम बिजली बोर्ड में लगाते हैं तो इसको इलेक्ट्रिकल एनर्जी मिलती है तो ये वर्क कर पाता है। सेम मोटर भी इलेक्ट्रिकल एनर्जी से चल रहा है और वर्क कर रहा है।
गाड़ी की बात करें तो ये गाड़ी इलेक्ट्रिकल एनर्जी से नहीं चल रही है। इस गाड़ी में या तो डीजल डालेंगे या तो पेट्रोल डालेंगे, है ना। गाड़ियों में डीजल या पेट्रोल डालकर या सीएनजी डालकर हम चलाते हैं। इसका मतलब गाड़ियों को एनर्जी कहाँ से मिल रही है? डीजल, पेट्रोल या सीएनजी से। और आजकल तो इलेक्ट्रिकल व्हीकल आ गई हैं, है ना, तो इसका मतलब उनको एनर्जी कहाँ से मिल रही है? इलेक्ट्रिकल एनर्जी से। तो कहने का मतलब है कि मशीन भी वर्क और एनर्जी का बहुत बढ़िया उदाहरण है, है कि नहीं? इनके पास एनर्जी के अलग-अलग सोर्स होते हैं और उस एनर्जी के सोर्स से ये क्या कर पाते हैं? वर्क कर पाते हैं। और मशीन जब वर्क करती है तो इंसान का काम आसान हो जाता है, है ना। मशीनें क्या करती हैं? मशीनें इंसान का जो काम है उसको इजी कर देती हैं, है ना। चलिए, तो इसका मतलब वर्क और एनर्जी हमको समझना है तो ये सारे एग्जाम्पल हमको एक बार पढ़ना जरूरी था, है ना। चलिए, तो अब आगे चलते हैं। अब हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि वर्क क्या होता है, क्योंकि इस टॉपिक में हमको चर्चा वर्क की ही करनी है, ठीक है। चलिए, तो बात अगर वर्क की करें तो जैसा आम जीवन में हम वर्क यानी कार्य को समझते हैं और साइंस में जिस तरीके से वर्क को समझा जाता है, दोनों बहुत ही अलग है। जी हाँ, इसीलिए यहां लिखा है कि व्हाट इज वर्क, वर्क क्या है। तो जो आम जीवन में जो हम कार्य को समझते हैं और साइंस में जो वर्क को समझा जाता है, दोनों में बहुत अंतर है, कॉन्ट्रास्टिंग चेंज है, ठीक है। इसीलिए लिखा है कि there is a difference in the way we use the term work in day to day life and the way we use in science. मतलब जिस तरीके से हम साइंस में वर्क को डिफाइन करते हैं और जिस तरीके से डेली लाइफ में वर्क को डिफाइन करते हैं, दोनों में बहुत अंतर है। और इसको मैं एग्जाम्पल से एक्सप्लेन करूंगा, तब आपको अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। चलिए मैं एग्जाम्पल ले लेता हूं। यहां एक इंसान है जो इस दीवार पे क्या लगा रहा है? फोर्स लगा रहा है। क्या लगा रहा है? फोर्स लगा रहा है, है ना। और ये सुबह से शाम हो गई, ये इस पे फोर्स लगा रहा था। शाम को ये इंसान क्या करता है? दीवार को पुश करने आ, बंद कर देता है और कहता है यार बहुत काम किया है मैंने। तो ये तो बोलेगा कि मैंने बहुत काम किया, सुबह से लेकर शाम तक मैं इस दीवार को पुश कर रहा था, मैं इस पे फोर्स लगा रहा था, है ना, तो मैंने तो बहुत काम किया है। लेकिन ये तो आम जीवन में वर्क की परिभाषा हो गई, डिफिनीशन हो गई। लेकिन अगर साइंस में देखा जाए तो इसने कोई काम नहीं किया। तो आप समझ पा रहे हो कि साइंस में इसका वर्क डन जीरो है, लेकिन डे टू डे लाइफ में हम कहेंगे हाँ तुमने काम किया, तुमने सुबह से लेकर शाम तक इस दीवार को पुश किया, है ना, तो तुम्हारी वर्क, तुमने थोड़ा बहुत काम किया है। तो कितना अंतर है? मतलब हम साइंस में बोल रहे हैं कि इस पर्सन ने कोई वर्क नहीं किया, जबकि डे टू डे लाइफ में आम जीवन में कहेंगे हाँ इसने काम किया है।
तो समझ पा रहे हैं? इसलिए साइंस में वर्क की परिभाषा क्या है, वर्क की डिफिनीशन क्या है, इसको समझना बहुत ही जरूरी है, है ना? क्योंकि फिर तो बिल्कुल एकदम मिसमैच हो रहा है। साइंस में बोल रहे हैं कि इसने वर्क नहीं किया, जबकि डे टू डे लाइफ में हम कह रहे हैं वर्क किया, तो फिर साइंस में सही क्या है, कैसे मानेंगे वर्क क्या होता है? तो इसी को तो समझना है। चलिए आगे चलते हैं, ठीक है। Not much work in spite of working hard, यानी बहुत काम किया लेकिन फिर भी कोई काम नहीं हुआ साइंस की लैंग्वेज में। जैसे कि आप इस एग्जाम्पल को देखो, यहाँ एक बहुत बड़ा ह्यूज रॉक यानी बहुत बड़ा पत्थर रखा है, है ना, और इस पत्थर को ये दोनों पर्सन क्या कर रहे हैं, फोर्स लगाकर पुश कर रहे हैं ना, पुश कर रहे हैं मतलब फोर्स लगा रहे हैं। और फोर्स लगाने के कारण क्या ये ह्यूज रॉक अपनी प्लेस से डिस्प्लेस हो रहा है, अपना स्थान बदल रहा है, क्या ये खिसक पा रहा है? जी नहीं। तो साइंस की लैंग्वेज में अगर कहा जाए तो इन दोनों पर्सन का जो वर्क डन है वो क्या है, वर्क डन जीरो है, शून्य। मतलब साइंस की लैंग्वेज में इन्होंने कोई कार्य नहीं किया। लेकिन कोई एक आम इंसान बोले तो उसने बोलेगा क्या, बोलेगा अच्छा ये सब तो पत्थर को, ह्यूज रॉक को पुश कर रहे हैं, बड़ी मेहनत का कार्य कर रहे हैं, ऐसा बोलेंगे ना, बहुत मेहनत का काम हो रहा है। लेकिन साइंस की लैंग्वेज में वर्क डन इज जीरो। तो इसका पिछले वाला एग्जाम्पल जिसमें एक पर्सन वॉल को पुश कर रहा था तो भी साइंस के लैंग्वेज में वर्क जीरो था। क्यों? क्योंकि वॉल अपने प्लेस पे थी, उसका डिस्प्लेसमेंट नहीं हो रहा था। और यहाँ भी फोर्स लगाने के बावजूद भी क्योंकि ह्यूज रॉक का डिस्प्लेसमेंट नहीं हो रहा है, वो अपना प्लेस चेंज नहीं कर रहा है, इसीलिए यहाँ भी कहेंगे साइंस के लैंग्वेज में कि यहाँ भी वर्क डन जीरो है। तो इससे थोड़ा-थोड़ा समझ में आ गया होगा आपको कि अगर फोर्स लगाने पे ऑब्जेक्ट का डिस्प्लेसमेंट हो जाए, वो एक जगह से दूसरे जगह डिस्प्लेस हो जाए, तो तब हम कहेंगे कि वर्क डन हुआ। किस लैंग्वेज में? साइंस की भाषा में, है ना। जैसे मान लो कि ये रिमोट है, इस पे मैंने फोर्स लगाया और फोर्स लगाने के कारण ये रिमोट क्या हो गया, यहाँ था यहाँ आ गया, है ना। मैंने देखो फोर्स लगाया, ये देखो रिमोट क्या हो रहा है, आगे गया, तो यहाँ से यहाँ गया, डिस्प्लेसमेंट हुआ। तो फोर्स लगाने से डिस्प्लेसमेंट हुआ, तब ये वर्क डन है साइंस की लैंग्वेज में। अगर डिस्प्लेसमेंट नहीं होगा तो वर्क डन जीरो है, है ना। चलिए, तो इतना तो समझ में आ रहा है, ठीक है। तो ये दोनों तो दिन भर काम करते करते थक गए और जब पैसे लेने गए तो मालिक क्या कह रहा है, नहीं तुमने कोई काम नहीं किया, पत्थर तो खिसका ही नहीं, तो जब तुमने काम ही नहीं किया तो मैं तुम्हें कोई पैसे भी नहीं दूंगा, है ना। तो मालिक तो साइंस की लैंग्वेज में बोल रहा है और ये दोनों डेली लाइफ के भाषा में बोल रहे हैं कि नहीं मालिक मैंने काम किया। तो अंतर आया कि नहीं? अब आपको साफ-साफ समझ में आ गया होगा कि आखिर साइंस की लैंग्वेज में वर्क कब होता है, जब फोर्स लगने से क्या हो, ऑब्जेक्ट का डिस्प्लेसमेंट हो, है ना। समझ में आया? अब जरा यहां देखो, ठीक है, ये महिला अपने सर पे एक हैवी लोड लेके चल रही है, तो ये इस लोड के लिए, लोड को कैरी करने के लिए फोर्स कहाँ लगा रही है? ऊपर की तरफ, जबकि महिला जा कहाँ रही है? आगे। ऐसा समझ लो कि ये हैवी लोड मेरे ऊपर है तो मैं इस पे फोर्स लगा रहा हूं ऊपर की तरफ, लेकिन मैं कहाँ जा रहा हूं? आगे, है ना। तो यहां भी वर्क डन क्या है? वर्क डन जीरो है। अब आप कहोगे सर यहां तो डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, लेकिन डिस्प्लेसमेंट फोर्स के डायरेक्शन में नहीं हो रहा है ना। फोर्स कहां लग रहा है? ऊपर, और ऑब्जेक्ट का डिस्प्लेसमेंट किधर हो रहा है? ये महिला मान लो आपकी तरफ आ रही है, तो डिस्प्लेसमेंट ऐसे हो रहा है, फोर्स ऊपर लग रहा है, तो फोर्स के डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट नहीं हो रहा है ना ऑब्जेक्ट का, तो यहां भी वर्क डन क्या होगा? वर्क डन जीरो होगा साइंस के लैंग्वेज में। मतलब साइंस के लैंग्वेज में ये महिला कोई कार्य नहीं कर रही, इस महिला ने, इस फीमेल ने कोई वर्क नहीं किया साइंस की लैंग्वेज में। लेकिन वैसे देखा जाए आम भाषा में, आम जीवन में, तो इस महिला ने कार्य किया है, वर्क किया है। लेकिन हम साइंस के लैंग्वेज के, के भाषा में पढ़ रहे हैं, मतलब साइंस के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ रहे हैं, है ना। तो आप इसको डेली लाइफ से मत जोड़ना, ठीक है, साइंस के पॉइंट ऑफ व्यू से समझो। अब समझ में आया? तो वही लिखा है, you stand still for a few minutes with a heavy load on your head, you get tired, आप थक जाते हो, you have exerted yourself and have spent quite a bit of your energy. मतलब आपने हैवी लोड लेकर अपने सर पे रखा, आपकी बहुत सारी एनर्जी वेस्ट हो गई, आप थक गए, लेकिन फिर भी साइंस के लैंग्वेज में कहा जाएगा कि आपने वर्क नहीं किया है, है ना। तो वर्क के लिए जरूरी है कि जिस डायरेक्शन में फोर्स लगे, या तो उस डायरेक्शन में क्या हो, डिस्प्लेसमेंट हो, या उसके अपोजिट डायरेक्शन में हो। लेकिन यहां तो डिस्प्लेसमेंट और फोर्स के बीच में 90 डिग्री बन रहा है, है ना। डिस्प्लेसमेंट महिला आपकी तरफ आ रही है मान लो, और महिला लोड को कैरी करने के लिए फोर्स कहाँ लगा रही है? ऊपर। तो फोर्स ऊपर लग रहा है, डिस्प्लेसमेंट आपकी तरफ, तो एंगल कितना बन रहा है? 90 डिग्री। तो वर्क डन जीरो है, है ना। समझ में आया? चलिए, तो are you doing work on the load? तो साइंस के लैंग्वेज में क्या कहोगे? No, there is no work done, है ना। तो वही लिखा है कि the way we understand term work in science, work is not done. जिस तरीके से वर्क को हमने समझा, तो इस एग्जाम्पल में there is no work done, कोई काम नहीं किया गया, है ना। तो अब आपको थोड़ा थोड़ा समझ में आ गया होगा, थोड़ा थोड़ा क्या, अब तो क्लियर ही है, ठीक है, कि वर्क क्या होता है और कब वर्क होता है साइंस के लैंग्वेज में, है ना। तो अब साइंटिफिक कंसेप्शन क्या है वर्क का? तो साइंटिफिक कंसेप्शन यही है कि जैसे यहाँ एग्जाम्पल देखो, ये फीमेल इस ट्रॉली को क्या कर रही है? पुश कर रही है। पुश कर रही है मतलब ये इस पर फोर्स लगा रही है, है ना। तो मान लेते हैं कि इस पे राइट डायरेक्शन में फोर्स लगा रही है, और राइट डायरेक्शन में फोर्स लगाने के कारण ये जो ट्रॉली है वो कुछ मीटर क्या हो रही है, डिस्प्लेस हो जा रही है।
अभी यहाँ थी ट्रॉली, कुछ फोर्स लगने के कारण ट्रॉली आगे चली गई कुछ मीटर, ठीक है। तो यहाँ फोर्स के डायरेक्शन में फोर्स लगा और ऑब्जेक्ट का डिस्प्लेसमेंट भी हुआ, तो यहाँ साइंस के लैंग्वेज में या साइंस के पॉइंट ऑफ व्यू से हम कहेंगे कि यहाँ कार्य किया गया है, वर्क इज डन, है ना। समझ में आया? तो इसका मतलब कि वर्क क्यों हुआ, क्योंकि फोर्स लगा और फोर्स के वजह से ऑब्जेक्ट का डिस्प्लेसमेंट हुआ। जबकि वो पत्थर वाला उदाहरण एग्जाम्पल और जो वॉल को पुश कर रहा था पर्सन, उस वाले एग्जाम्पल में ऑब्जेक्ट का डिस्प्लेसमेंट नहीं हो रहा था, इसीलिए वो साइंस के लैंग्वेज में वहां वर्क डन जीरो था। लेकिन यहाँ क्योंकि डिस्प्लेसमेंट हो रहा है इसीलिए यहाँ वर्क डन है, मतलब यहाँ वर्क हो रहा है, जीरो नहीं है। अब जरा इस एग्जाम्पल को देखो, ठीक है। ये किताबें जमीन पे रखी हुई थी, फ्लोर पे। इस लड़के ने किताबों को ऊपर की तरफ फोर्स लगाकर क्या किया, उठाया। तो इसका मतलब फोर्स कहाँ लगा, ऊपर की तरफ, और किताबों का डिस्प्लेसमेंट किधर हुआ, ऊपर की तरफ। तो फोर्स लगने से जो बुक्स हैं उनका डिस्प्लेसमेंट हुआ, तो इसका मतलब साइंस के पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ वर्क डन है, यानी यहाँ काम किया गया है। वही लिखा है कि lift a book through a height, है ना, यानी कुछ हाइट तक बुक को लिफ्ट करें, ठीक है। तो टू डू दिस, इस कार्य को करने के लिए you must apply a force, मतलब फोर्स लगाना पड़ेगा। तो जब आपने फोर्स लगाया तो किताबों का डिस्प्लेसमेंट हुआ, वो ऊपर की तरफ राइज हुई, तो हम ये कह सकते हैं कि यहाँ वर्क डन हुआ है। अगर किताबें वहीं की वहीं रहती तो वर्क डन जीरो होता साइंस के पॉइंट ऑफ व्यू से, है ना। तो अब आपको क्लियर कट पता चल गया कि वर्क कब होगा। वर्क साइंस के पॉइंट ऑफ व्यू से तभी होगा जब हम फोर्स लगाए और फोर्स लगाने की वजह से ऑब्जेक्ट का क्या हो, डिस्प्लेसमेंट, है ना, वो एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट क्या करे, मूव करे, ठीक है। तो हम कहेंगे कि वर्क हुआ है, वर्क इज डन, है ना। चलिए, तो अब इससे हमको पढ़ने के बाद दो चीजें समझ में आ गई, क्या कि दो चीजें होंगी तभी वर्क डन होगा। वो दो कंडीशन क्या है, पहला तो फोर्स का होना जरूरी है जो कि किस पे लगे, ऑब्जेक्ट पे लगे, और दूसरा ऑब्जेक्ट का डिस्प्लेस होना भी जरूरी है। अच्छा, डिस्प्लेस एक प्रकार का डिस्टेंस होता है, लेकिन कैसा डिस्टेंस, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, है ना। मान लो कि मैं पॉइंट ए से पॉइंट बी मैं ऐसे गया, ठीक है, एकदम स्ट्रेट, तो ये स्ट्रेट कितना मीटर है, दो मीटर, और मैं ऐसे घूमते हुए गया, है ना, तो जब घूमते हुए गया तो ये मुझे पाँच मीटर लगा, ठीक है। तो इसमें डिस्प्लेसमेंट कौन सा है, पाँच मीटर की दो मीटर, तो डिस्प्लेसमेंट होता है सबसे शॉर्टेस्ट डिस्टेंस। तो ए और बी के बीच में सबसे शॉर्टेस्ट डिस्टेंस कौन सा है, वो जब वो है जब हम सीधे चले, और वो कितना है, दो मीटर।
तो यहाँ दो मीटर क्या है, डिस्प्लेसमेंट है। तो डिस्प्लेसमेंट यानी शॉर्टेस्ट डिस्टेंस को लेते हैं, है ना। तो यहाँ हम पाँच मीटर को डिस्प्लेसमेंट नहीं कहेंगे, दो मीटर को डिस्प्लेसमेंट कहेंगे। और वर्क के लिए जब हम डिस्टेंस मेजर कर, मतलब जो मेजर करते हैं वो डिस्टेंस नहीं डिस्प्लेसमेंट मेजर करते हैं। यानी पाँच मीटर नहीं, अगर ऑब्जेक्ट यहाँ से यहाँ गया है तो चाहे इस रास्ते जाए चाहे, चाहे इस रास्ते जाए, हम हमेशा डिस्प्लेसमेंट वाली दूरी लेते हैं। तो फोर्स लगा और फोर्स के कारण ऑब्जेक्ट का डिस्प्लेसमेंट हुआ, तो अगर ये दोनों कंडीशन मौजूद है तो वर्क कहा जाएगा कि वर्क किया गया, वर्क टू बी डन, है ना। तो वही लिखा है, if any of this above condition does not exist, मतलब अगर फोर्स ना हो या अगर फोर्स है तो ऑब्जेक्ट का डिस्प्लेसमेंट ना हो, तो दोनों में से कोई एक भी कंडीशन सेटिस्फाई अगर नहीं हुई तो वर्क क्या हो जाएगा साइंस के पॉइंट ऑफ व्यू से जीरो। क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। वही लिखा है, if any of the above condition does not exist work is not done. This is the way we view work in science. और इस तरीके से हम वर्क को साइंस में क्या करते हैं, डिफाइन करते हैं, समझते हैं। तो वर्क के लिए दो चीजों का होना जरूरी है। कौन कौन सी दो चीजें हैं, कौन से दो, फोर्स और डिस्प्लेसमेंट। दोनों में से एक भी चीज गायब हो गई तो वर्क हो जाएगा साइंस के पॉइंट ऑफ व्यू से जीरो, अंडा, है ना। तो अब दिमाग में बैठ गया ना, फोर्स और डिस्प्लेसमेंट होगा। फोर्स किस पे लग रहा है, ऑब्जेक्ट पे, और उसके कारण ऑब्जेक्ट का क्या हो रहा है, डिस्प्लेसमेंट। तो वर्क हुआ किसके पॉइंट ऑफ व्यू से, साइंस के पॉइंट ऑफ व्यू से। दोनों में से एक भी कंडीशन जीरो हो गई तो वर्क हो गया जीरो, है ना। चले आगे, चलिए अब आपको हम क्या पढ़ना है, अब आपको यह पढ़ना है कि अगर कोई कांस्टेंट फोर्स लगाया जाए तो कांस्टेंट फोर्स के कारण वर्क डन क्या होता है। क्योंकि हमने पढ़ा है कि फोर्स लगेगा और अगर ऑब्जेक्ट का डिस्प्लेसमेंट हुआ तो वर्क परफॉर्म होगा। तो अगर हम कांस्टेंट फोर्स लगाते जाएं तो उसके कारण वर्क डन कितना होता है। अब कांस्टेंट फोर्स का मतलब क्या है, तो मान लो कि अभी दस बज रहा है, मान लो दस बज रहा है, टेन ए एम सुबह का समय है, ठीक है। दस बजे फोर्स कितना लगा, दस न्यूटन। दस बज के एक सेकंड पे फोर्स कितना है, दस न्यूटन। दस बज के दो सेकंड पे फोर्स कितना है, दस न्यूटन। दस बज के तीन सेकंड पे, यानी हर पल, हर पल फोर्स का जो मैग्नीट्यूड है वो चेंज नहीं हो रहा। और फोर्स को किसमें मेजर करते हैं, फोर्स की एसआई यूनिट होती है न्यूटन। तो हर पल दस न्यूटन, दस न्यूटन, दस न्यूटन, तो ये कैसा फोर्स कहलाएगा, ये कांस्टेंट फोर्स कहलाएगा। तो कांस्टेंट फोर्स का मतलब हमको ये समझना है कि ऐसा फोर्स जिसका मैग्नीट्यूड चेंज ना हो। तो अगर ऐसा फोर्स किसी ऑब्जेक्ट पे लगाएँ तो उस ऑब्जेक्ट पर कितना वर्क डन होगा, ये कैसे निकालें। तो इसको समझने के लिए हम एक डायग्राम एज्यूम करते हैं। इस डायग्राम में एक टेबल है, टेबल के ऊपर एक वुडन बॉक्स, लकड़ी का एक बॉक्स रखा है, ठीक है। और इस लकड़ी के बॉक्स पे हम एक कांस्टेंट फोर्स लगा रहे हैं।
ठीक है, कांस्टेंट फोर्स को कितना मान लिया हमने, एफ, और कांस्टेंट फोर्स लगने के कारण इस वुडन बॉक्स का कितने मीटर, एस मीटर डिस्प्लेसमेंट हो जा रहा है। तो फिर कितना वर्क किया इस कांस्टेंट फोर्स ने, यही निकालना है, है ना। तो वर्क का फॉर्मूला क्या बना, अगर हमने मान लिया कि एक कांस्टेंट फोर्स एफ है जो कि एक ऑब्जेक्ट पे लग रहा है, ठीक है, और फोर्स कांस्टेंट फोर्स अप्लाई होने के कारण ऑब्जेक्ट एस मीटर क्या होता है, डिस्प्लेस हो जाता है किस तरफ, फोर्स के डायरेक्शन में। देखो फोर्स राइट साइड लगा और डिस्प्लेसमेंट भी किधर हुआ, राइट साइड। तो कितना वर्क डन हुआ इस फोर्स द्वारा, इस फोर्स ने, कांस्टेंट फोर्स ने कितना वर्क किया, इसको निकालने के लिए हम क्या करेंगे, हम फोर्स को डिस्प्लेसमेंट के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे। तो वही लिखा है, वी डिफाइन Work. Science में हम इसको कैसे डिफाइन करते हैं, work equal to the product of force and displacement, यानी कि फोर्स को हम डिस्प्लेसमेंट से मल्टीप्लाई कर दें तो कांस्टेंट फोर्स द्वारा कितना वर्क किया गया वो निकल के आ जाता है, जो कि आप यहां देख पा रहे हो, है ना। तो वर्क डन बाय ए कांस्टेंट फोर्स कितना होता है, कांस्टेंट फोर्स इनटू ऑब्जेक्ट का डिस्प्लेसमेंट, यानी work equal to F into S, है ना। तो जो हमने वर्क किया वो कितना किया, एफ इंटू एस इतना वर्क किया, है ना। अब आपको ये फॉर्मूला याद होनी चाहिए क्योंकि ये सारे न्यूमेरिकल में ये क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो आपको ये फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा, ठीक है। तो वर्क का फॉर्मूला क्लियर हो गया, वर्क बराबर फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। किस पे फोर्स लगा, ऑब्जेक्ट पे। डिस्प्लेसमेंट किसका हुआ, ऑब्जेक्ट का, है ना। तो कितना आपने वर्क किया, एफ इंटू एस, ठीक है। अब बात आती है यूनिट की, क्योंकि किसी भी चीज को मेजर करते हैं फिजिकल क्वांटिटीज को तो हमको यूनिट चाहिए। समय तो ऐसा यूनिट है सेकंड, डिस्टेंस मीटर, डिस्प्लेसमेंट भी मीटर में निकालते हैं, है ना। फोर्स किसमें मेजर कर रहे हैं, न्यूटन में। तो फिर वर्क का भी तो ऐसा यूनिट होना चाहिए। तो ये ध्यान रखना है, इन सभी फिजिकल क्वांटिटीज की यूनिट भी हमको पता होनी चाहिए। कौन सी यूनिट, ऐसा यूनिट, है ना। तो अगर हम फॉर्मूले की बात करें तो इस फॉर्मूले में जो आपको फोर्स दिख रहा है, फोर्स का ऐसा यूनिट क्या होता है, न्यूटन, पता है। और न्यूटन को रिप्रेजेंट किससे करते हैं, एन से, ठीक है। तो फोर्स हो गया न्यूटन। अब आता है एस। एस मतलब सेकंड नहीं है, एस मतलब तो डिस्प्लेसमेंट है। और डिस्प्लेसमेंट की ऐसा यूनिट क्या होती है, मीटर, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होता है ना, सबसे छोटी दूरी ही डिस्प्लेसमेंट यानी विस्थापन कहलाती है। और दूरी का एसआई मात्रक मीटर, तो डिस्प्लेसमेंट जो कि सबसे छोटी दूरी है उसका भी तो एसआई यूनिट मीटर होगा।
तो अगर फोर्स का न्यूटन, डिस्प्लेसमेंट का मीटर, तो वर्क का एसआई यूनिट क्या होगा? चलिए अब पता करते हैं वर्क का एसआई यूनिट क्या होगा। तो वर्क का एसआई यूनिट आप यहीं से निकाल सकते हो। कैसे? न्यूटन इंटू मीटर करेंगे तो वर्क का आ गया न्यूटन मीटर। तो इसका मतलब क्या? इसका मतलब कि वर्क का एसआई यूनिट क्या होता है? वर्क का एसआई यूनिट होता है न्यूटन मीटर, जिसे हम जूल भी कहते हैं। क्या कहते हैं? जूल। तो इसका मतलब अब आपके पास जो फॉर्मूला था उस फॉर्मूले में आपको अच्छे से पता चल गया कि वर्क की एसआई यूनिट जूल या कह लो न्यूटन इंटू मीटर है ना, फोर्स की एसआई यूनिट न्यूटन और डिस्प्लेसमेंट की एसआई यूनिट मीटर। तो न्यूटन इंटू मीटर करोगे यानी फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट करोगे तो वर्क आएगा। और वर्क को किसमें यूनिट में रिप्रेजेंट करते हैं? चाहे तो न्यूटन मीटर चाहे तो जूल, लेकिन अमूमन आमतौर पे किसमें रिप्रेजेंट किया जाता है? जूल में रिप्रेजेंट किया जाता है, है ना। और वर्क के पास सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है, डायरेक्शन नहीं होता। ठीक है, समझ में आया? वर्क के पास डायरेक्शन नहीं होता, सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है। क्लियर? समझ में आया? फोर्स के पास तो डायरेक्शन होता है और मैग्नीट्यूड भी होता है, दोनों होता है फोर्स के पास, लेकिन वर्क के पास सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है, देयर इज नो डायरेक्शन, है ना। हम राइट लेफ्ट ऐसा कुछ नहीं बोलते। ठीक है, समझ में आया? चलो अब बात आती है कि फॉर्मूला हमको पता चल गया, वर्क बराबर एफ इंटू एस। तो वर्क को किस में मेजर कर रहे हैं? जूल में। फोर्स को न्यूटन में, डिस्प्लेसमेंट को मीटर में। तो फिर एक जूल मतलब कितना वर्क? एक जूल मतलब ये हुआ कि अगर हम एक न्यूटन का फोर्स लगाए किसी ऑब्जेक्ट पे और उस एक न्यूटन के फोर्स के वजह से उस ऑब्जेक्ट का एक मीटर क्या हो जाए, डिस्प्लेसमेंट हो जाए, तो हमने कितना वर्क किया? हमने वन जूल वर्क किया। वही लिखा है, one joule is the amount of work done on an object when a force of one newton displaces the object by one metre along the line of action of force. यानी फोर्स के डायरेक्शन में अगर ऑब्जेक्ट एक मीटर डिस्प्लेस हो जाए एक न्यूटन फोर्स की वजह से, तो हम कहेंगे कि हमने वन जूल ऑफ वर्क किया है। तो one joule is equal to one newton into one metre हुआ कि नहीं? जी हाँ, ये अब आप समझ में आ गया होगा। आया कि नहीं बच्चों? जी हाँ। तो देखा कितना अंतर है, एक आम जीवन में वर्क क्या होता है और एक साइंस के पॉइंट ऑफ व्यू से वर्क क्या होता है, दोनों की डिफिनीशन में बहुत अंतर है। मतलब एक राम एक श्याम, इतना अंतर है, एक सूरज एक आसमान, ऐसा अंतर है, है ना। क्लियर हुआ? चलिए आगे चला जाए, चलिए आगे चलते हैं।
अब तीन कंडीशन हमको पढ़ना है। तीन कंडीशन कि वर्क डन जीरो कब होगा, वर्क डन पॉजिटिव कब होगा, वर्क डन निगेटिव कब होगा। जी हाँ, तो सबसे पहला कंडीशन लेके चलते हैं कि कब वर्क डन जीरो होगा। तो इसको पता करना बहुत आसान है। वर्क का फॉर्मूला हमको पता है। अब वर्क के फॉर्मूले में अगर फोर्स जीरो हो जाए तो जीरो इंटू डिस्प्लेसमेंट वर्क आ जाएगा जीरो, है ना। अगर फोर्स की जगह डिस्प्लेसमेंट जीरो हो जाए, फोर्स इंटू एस और एस जीरो हो जाए तो जीरो इंटू फोर्स, तब भी वर्क क्या हो जाएगा, जीरो। और अगर दोनों जीरो हैं तो भी वर्क डन क्या होगा, जीरो। मतलब कि एक पत्थर रखा हुआ है और उस पर कोई फोर्स नहीं लग रहा, तो जब फोर्स नहीं लग रहा तो फोर्स भी जीरो, और जब पत्थर ऐसे अपनी स्टेटस स्टैटिक कंडीशन पे है, वो मूव नहीं कर रहा, तो उसका डिस्प्लेसमेंट भी जीरो, तो वर्क डन भी जीरो है कि नहीं। तो ये तो कंडीशन बहुत आसान था समझना, है ना। जैसे कि आप यहां देख रहे हो, जैसे कि यहां देख रहे हो, इस वाले एग्जाम्पल में जो कि हमने शुरुआत में स्टार्टिंग में एग्जाम्पल देखा था, अगर आपसे पूछा जाए कि इसमें वर्क कितना किया गया साइंस के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो आप कहोगे जीरो। क्यों? क्योंकि फोर्स तो लग रहा है लेकिन डिस्प्लेसमेंट क्या वॉल का हो रहा है, वॉल अपनी जगह से मूव कर रही है? नहीं, तो डिस्प्लेसमेंट जीरो, इसलिए वर्क क्या है, जीरो। दूसरे एग्जाम्पल में वर्क डन जीरो क्यों है? क्योंकि दोनों मिलकर फोर्स तो लगा रहे हैं लेकिन ऑब्जेक्ट का, इस रॉक का डिस्प्लेसमेंट नहीं हो रहा, तो डिस्प्लेसमेंट क्योंकि जीरो है इसीलिए वर्क डन भी जीरो है साइंस के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब क्लियर हुआ? तो साइंस के पॉइंट ऑफ व्यू से ये भले ही पसीना बहा रहे हो लेकिन कोई वर्क नहीं कर रहे, है ना। समझ में आया? चलो आगे चलते हैं नेक्स्ट। अब बात करते हैं कि कब वर्क डन पॉजिटिव होगा। तो इसको समझने के लिए हम मानते हैं कि फोर्स और डिस्प्लेसमेंट, भाई कार जा रही थी, कार जा रही थी मान लो राइट डायरेक्शन में, है ना, और राइट डायरेक्शन में आपने फोर्स भी लगा दिया, तो आप ही बताओ कार राइट डायरेक्शन में 10 मीटर पर सेकेंड की रफ्तार से जा रही है, वेलोसिटी से, और आपने इसी दिशा में इस पे फोर्स लगाया तो कार की वेलोसिटी बढ़ेगी कि घटेगी? जाहिर सी बात है बढ़ेगी, है ना। यानी कि डिस्प्लेसमेंट और फोर्स दोनों सेम डायरेक्शन में, ठीक है। डिस्प्लेसमेंट कार का राइट साइड हो रहा है, फोर्स भी राइट साइड लग रहा है, तो जब फोर्स और डिस्प्लेसमेंट सेम डायरेक्शन में होते हैं तो वर्क डन क्या होता है, पॉजिटिव होता है, जैसा कि आप यहां देख रहे हो, है ना। ये लड़की इस खिलौने को धागे से खींच रही है तो फोर्स किधर लगा रही है, राइट साइड।
और फोर्स लगाने के कारण ये जो खिलौना है वो राइट साइड मूव करके यहाँ आ गया, तो ये राइट साइड क्या हो रहा है, डिस्प्लेस हो रहा है। तो फोर्स के दिशा में, डायरेक्शन में ही तो इस टॉय का, खिलौने का क्या हो रहा है, डिस्प्लेसमेंट। तो फोर्स और डिस्प्लेसमेंट दोनों सेम डायरेक्शन में है, तो वर्क डन क्या होगा, वर्क डन पॉजिटिव होगा। ठीक है, तो वर्क डन कब पॉजिटिव होता है, जब फोर्स और डिस्प्लेसमेंट दोनों सेम डायरेक्शन में होता है, है कि नहीं। तो हमने दो कंडीशन अभी तक पढ़ ली। पहला कंडीशन वर्क डन जीरो कब होता है, दूसरा कंडीशन वर्क डन पॉजिटिव कब होता है। और पॉजिटिव तब होता है जब फोर्स और ऑब्जेक्ट का डिस्प्लेसमेंट दोनों सेम डायरेक्शन में हो, है ना। समझ में आया? मतलब मैं ऐसे आगे जा रहा था तो किसी ने मुझे पीछे से ढकेला, तो मैं आगे जा रहा हूं और किसी ने मुझे आगे की तरफ ढकेला, फोर्स लगाया, तो मैं आगे ही ना डिस्प्लेस होऊंगा। तो यहाँ वर्क डन क्या है, पॉजिटिव। क्यों? क्योंकि मैं आगे जा रहा था, फोर्स भी आगे की तरफ लगा। ठीक है, अब आते हैं थर्ड कंडीशन में, वर्क डन निगेटिव कब होगा। बहुत आसान है, कार आ रही थी और मैंने फोर्स लगाया और कार को रोक दिया, तो इसका मतलब ये हुआ कि कार आ रही थी राइट साइड जा रही थी ऐसे 10 मीटर पर सेकंड की रफ्तार से, और मैं अपने आप को शक्तिमान समझकर मैं यहाँ आया और इस कार को रोक दिया, तो कार की वेलोसिटी कितनी हो गई? अगर कार रुक गई तो कार की वेलोसिटी जीरो हो गई। तो इसका मतलब कि मैंने फोर्स तो ऐसे लगाया होगा, कार को ऐसे रोका होगा ना, तो मैंने फोर्स ऐसे लगाया, लेकिन कार तो ऐसे जाकर रुकी, यहां थी और यहां जाकर कार रुक गई, तो कार का डिस्प्लेसमेंट तो आगे की तरफ हुआ, फोर्स पीछे की तरफ लगा। यानी कि इस एग्जाम्पल में फोर्स और डिस्प्लेसमेंट सेम डायरेक्शन में नहीं है, अपोजिट डायरेक्शन में, मतलब दोनों के बीच 180 डिग्री का फर्क है, है ना। और जब ऐसा होता है जैसा कि आप यहां देख रहे हो, फोर्स इधर लगा और क्या हुआ, गाड़ी का डिस्प्लेसमेंट ऐसे था तो अपोजिट डायरेक्शन में, और जब फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का डायरेक्शन अपोजिट हो तो जो वर्क डन होता है वो क्या होता है, वो माइनस होता है। और फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का डायरेक्शन अपोजिट है तो डिग्री कितनी हुई, एंगल कितना बना, 180 डिग्री। तो वही तो कहा है, अगर एंगल किसके बीच, एंगल फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के बीच में एंगल 180 डिग्री हो, और ऐसा तब होगा जब दोनों अपोजिट डायरेक्शन में हो, तो वर्क डन क्या होता है, निगेटिव होता है। तो वर्क डन निगेटिव होगा तो हम माइनस लगाएंगे, क्या लगाएंगे, माइनस का साइन लगाएंगे। ये देखो, तो work is equal to minus F into S.
तो वर्क डन जीरो हो सकता है, वर्क डन पॉजिटिव होता है, वर्क डन निगेटिव भी होता है। पॉजिटिव तब होता है जब फोर्स और डिस्प्लेसमेंट सेम डायरेक्शन में हो तो एंगल जीरो बनता है, और माइनस तब होता है जब फोर्स और डिस्प्लेसमेंट अपोजिट डायरेक्शन में हो, यानी कि जब एंगल 180 डिग्री बनता है, है ना। समझ में आया? चलिए, अगर समझ में आया तो इस क्वेश्चन को आइए सॉल्व करते हैं। क्या पूछा है इसमें? इसमें एग्जाम्पल ये डायग्राम दिया है और उसमें लिखा है कि एक 5 न्यूटन का फोर्स हम एक ऑब्जेक्ट पे लगा रहे हैं, है ना, और ऑब्जेक्ट पे फोर्स लगाने के कारण ऑब्जेक्ट का डिस्प्लेसमेंट हो रहा है 2 मीटर, लेकिन 2 मीटर किधर? फोर्स के डायरेक्शन में। तो find the work done by the force, तो हमको वर्क डन निकालना है। अब एक बात ये पता चल गई कि फोर्स के डायरेक्शन में ही डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, तो वर्क डन क्या होगा? पॉजिटिव होगा, और कितना होगा तो वो हम फॉर्मूले से निकाल लेंगे। Work is equal to plus F into S. Plus क्यों लगाया? क्योंकि दोनों का डायरेक्शन सेम है, है ना। तो प्लस फोर्स कितना है? 5 न्यूटन इंटू डिस्प्लेसमेंट है 2 मीटर, तो ये आ गया प्लस 10 न्यूटन इंटू मीटर या जूल। तो आंसर क्या आया? वर्क डन कितना आया? प्लस 10 जूल। आ गया आंसर, आ गया ना। तो ये दिमाग में रखना है। माइनस क्यों नहीं हो सकता है, आपको ऑप्शन माइनस दे देता तो ऑप्शन माइनस गलत होता। क्यों? क्योंकि फोर्स और ऑब्जेक्ट का डिस्प्लेसमेंट सेम डायरेक्शन में हुआ है, है ना। चलिए एक और क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। अब इस क्वेश्चन को जरा ध्यान से देखिए। यहां ये लिखा है कि एक ऑब्जेक्ट है जिसपे F फोर्स लग रहा है, है ना, और ऑब्जेक्ट का मास m है, ठीक है। The direction of displacement is from west to east, तो अगर ये वेस्ट है तो इसको ईस्ट मान लेते हैं, ठीक है, as shown by the longer arrow. तो ये देखो ये लॉन्गर एरो है, तो ये एरो क्या दिखा रहा है? डिस्प्लेसमेंट, और फोर्स ये एरो दिखा रहा है। तो आप देखो जरा पूछा क्या है, आपको पूछा है कि observe the diagram carefully and state, बताओ कि वर्क डन फोर्स द्वारा जो वर्क डन है वो निगेटिव है कि पॉजिटिव है कि जीरो है। तो मैं देखूंगा, अच्छा फोर्स इधर लगा, डिस्प्लेसमेंट इधर हुआ, तो बीच में कितना एंगल बना बताओ? दोनों अपोजिट है ना, अपोजिट है तो एंगल 180 डिग्री। और जैसे ही मुझे पता चल गया कि फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के बीच में एंगल 180 डिग्री है, या ये कह लो कि फोर्स और डिस्प्लेसमेंट दोनों अपोजिट डायरेक्शन में है, तो मुझे पता चल गया कि वर्क डन क्या होगा, निगेटिव होगा, है ना। तो इसका आंसर क्या है? इस क्वेश्चन का आंसर है कि यहाँ वर्क डन क्या है, निगेटिव है, ना जीरो है ना पॉजिटिव है।
है ना। समझ में आया? तो इस तरीके से आप इसको समझ सकते हैं। तो आपने क्या सीखा? आपने वर्क को साइंस के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या कहते हैं, वर्क क्या होता है, वर्क का फॉर्मूला क्या होता है, वर्क पॉजिटिव कब होता है, निगेटिव कब होता है और जीरो कब होता है, ये आपने सीखा कि नहीं? तो यही तो मकसद था सिखाना, है ना। तो थैंक यू पढ़ने के लिए, वर्क के बारे में, सेशन को ज्वाइन करने के लिए, है ना। Adda247 class 9 and 10 से जुड़ते रहिए, पढ़ते रहिए। Thank you.